शुक्रोवाटे रजूत हैला बजेट मां खेडूतोंने वार्षिक रूप्या 6जर आपवानी ज्यायारात करी ने सरकारे खेडूतोंनी कोई मज़ाक करी नती उपिये सरकारे खेडूतोंने 5000 आपया हता और तें पंझ खेडूतोंने पहुँच आना थी बाजपा रास्टिय प्रवक्ताय वधुमा जणावी होतु के शुक्रवारे रजुत हैला बजेट मा भाजपाय आपेला सवनो साथ सवनो विकास नुसुत्र पूरु करवा मा विएुशे वड़ा प्रधान नरेंदर मोधी नुँ लक्षे होतु के लोकों न सरवांगी विकास साए अने तेने ध्यान मा राकी ने आप बजेट बनावा मा विएुशे बजेट मा खिडू तो इंफ्रस्ट्रक्चर अने सामने लोकों नुँ संपूर्ण ध्यान राकों मा विएुशे तेमने वधुमा जनावी होतु के कैंदर सरकारे छिला पांच वरस मा कोईपन प्रकानो टैक्ष वधालियो न थी परन्तो प्रती वर्षे टैक्ष मा रहात आपी शे बजेट मा महिलानों पन ध्यान राकों मा विएुशे 52 का लोको GDP बनावी शे तेवा माटे क्यारे योजना बनावा मा आवी नाती तेवा लोकों ने पन कैंदर सरकार द्वारा बजेट मा ध्यान मा लेवा मा आविया शे राम जन्मा भूमी अंगे तेवे जनावी होतु के राम जन्मा भूमी स्तडे जिये विवादी जग्या न थी ते सुप्रिम कोटे रिलीस करी दिवी जुजे धर्म संसद द्वारा तारीक 21 में फिबरूरी सुधी राम मंदिन निर्मान अंगे अल्टिमेटम आवी दिवा मावी शे ते अंगे नो जवाब आपता मिनाक्षी लेखी जनावी होतु के धर्म संसद द्वारा कोई तारीक आप पमावी न थी कॉंग्रेस राम मंदिन निर्म तारीक अंगे लोकों ने भरमित करी रही जए मैं कल बजट के दोरान संसद में बैठी थी और एक भारतिय होने के नाते ना सिर्थ इसलिए कि मैं भारतिय जन्ता पार्टी की संसद हूँ मगर इस देश के इस बजट को देखकर बहुत अपने आपको गौर्वानवित महसूस किया और बहुत ही खुशी का एसास हुआ कि जो नरिंद भाई का एक चुरू में लक्षे तै किया था उन्होंने सबका साथ सबका विकास और बजट को देखकर विल्कुल ठीक ऐसा ही प चुनकर और किसी ने ये बात कहीं नहीं तो मुझे लगा कि आपके माध्यम से पूरे देश को मैं ये संदेश देना चाहती हूं कि पिछले पांच वर्षों में एक भी बार टाक्स को नहीं बढ़ाया गया है टाक्स की जो चल रही थी उसकी हमने जो रेखाएं हैं उनको आ पाई लाग, डाई लाग से तीन लाग, पाँच लाग, साड़े चे लाग, साड़े साथ लाग, आठ लाग, आठ से दस लाग तो अगर आप अस्तियत में देखें तो दस लाग तक फ्री इंकम का एक मिडल क्लास के लिए प्लान हो सकता है जिसको मकान खरीदना है उसको दो परीके का सेविंग करना है, पोस्टल एकाउन में 50,000 का उधर भी मिलता है, तो टोटल मिलाकर 5 लाग तो एकदम निवरित हो गए और 5 लाग के उपर भी 6 लाग तक के, एक स्लाब में कुछ लाब, साड़े साथ तक का, आठ लाग तक का, एक स्लाब और मकान जोड़ने तो 10 लाग, कोई भी नया युवा, अगर अपना पड़ा लिखा युवा, कोई अपना काम धाम शुरू करता है, तो वो इसी रेंज में आता है, पांच लाग, साड़े छे साथ लाग, आठ लाग, दस लाग, इसी रेंज में उसका कमाई है, और अगर वो सही धंग से प्लान करें, तो 10 लाग तक का, टाक्स फ्री इंकम उसको मिल जाता है, इसके साथी किसानों को लेकर, पूरे देश बर में कितना हंगमा, कुछ लोगो कार्ड है, चाहे सबसरी है, यह यह तमाम चीज या इरिगेशन फसिलिटीज है, उसके अंदर जो वित्रड जो पानी देने की चीज़ें उसके बदलाव हुआ, उसके एडिशन में किसान सम्मान के नाम पर उसको 6,000 रुपया उसके खाते में डालने का प्रबंधन किया, आ ब्रश्टाचार को खतम करके, और इससे पूर्व में जो है, ब्रश्टाचार के मादर्व से बहुत चीज़ें जा रही थी, LPG गैस, LPG गैस मुझे वो दिन याद आते हैं, जब LPG गैस के लिए सांसत का हस्ताक्षर का वशक्ता था, बिना उसके आपको गैस का सिलिंडर न बनता है, तो आप हमें पाइप गैस का अनुमती दीजे, ताकि सिलिंडर देश के उन हिस्सों में पहुच पाए, जहां पे गैस को पहुचाने की समस्या है, हम तो पाइप गैस से पहुचा देंगे, तो उस समय उनको वो इजाज़त नहीं दी गई थी, जबकि दिल्ली के पाइप गैस का प्रेयोजन चल रहा था, जो कि कहीं अधिक महेंगा था, तो मुझे लगता है कि आज दिल्ली को पाइप गैस उपलब्ध हुई है, और वो भी 2014 में हमारी सरकार आने के बाद में हुई है, गुजरात में बहुत ज़ादा पाइप गैस है, और जो भी पैसा बचता है, सिलिंडर्स के माध्यम से वो देश के उत्राखन, जमु कश्मीर, ऐसे इलाकों में गैस जा रही है, जहां पर पहले गैस की उपलब्धी नहीं थी, और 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 जंगल से लकडी बीन कर लाती थी, और उसको जला कर दुआ खाया करती थी, और आपको किसी संसत का, किसी का हस्ताक्षर नहीं चेहे सब्वे सदस्य का, जिसके बिना आपको घर आकर वो सब कंपनी वाला गैस पहुंचा रहा है, 12 करोड के आसपास गैस की सिलिंडर मिलते थे, 2014 तक, अब पिछले 5 सालों मातर के अंदर 6 करोड लोगों को नए गैस सिलिंडर दिये जा चुके ह जो की पहले केवल शहर में थे, अभी वो कस्बा और गाउं में पहुंच रहा है, तो इसी से आप अंदाजा लगाएगे कि विकास कहां तक पहुंचा है, इंट्रास्रक्टर डिवेलप्मेंट के माध्यम से भी अगर देखें, तो 27 किलोमीटर प्रति दिन की रफ्तार से अगर माला के हिसाब से सेतुओं से जोड़ा जा रहा है, और साथ ही देश ने 100 एरपोर्स बनाए हैं, और जब 100 एरपोर्स जब हम आये थे तो केवल 60 एरपोर्स थे, अभी 100 एरपोर्स मातरफ 5 वर्ष के अंदर, 4.5 साल के अंदर हमने 100 एरपोर्स खड़ा किया है, और जि देश के ही युवा, बुजर्ग, देश के ही लोग एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं, तो विकास की जिस रफ्तार को, जिस स्पीड को हमने पकड़ा है, वो देखने लायक है, टाक्सिस बढ़ाए बिना, जी एस्टी के लाने से कितना लाब हुआ, वो आप सब के सामने ह और उसमें भी सरलीकरन करके कितनी सारी 18 नए गूड़्स को भी टाक्स प्री, 18 मातर के उपर है, बाकी 32 को निकाला जा चुका है, और उसके साथ ही नए जो टाक्स करता जुड़े, एक करोड से उपर लोग नए टाक्स करता, इंकम टाक्स में जुड़े, जिसके कारण जो भी टाक्स का पैसा है, वो सही मायनों में देश की संपत्ती देश के कामों में इस्तिमाल हो रही है, चाए वो शौचाले बनाने का काम है, चाए किसान की मजबूरी की रेका से उपर लाने का काम है, जितने भी हस्तक शेप हैं, अगर इंशुरेंस की इतना काम हुआ है कि लुखे बिंदू यह कि टैक्स हमने पिछले 5 साल में बढ़ाया ही नहीं है जो टैक्स था उसको भी हमने लाइन को धक्का दे कर पीछे किया पहले दो लाग ता उसको डाइल लाग किया टाक्स प्री को डाइल से पाच किया पाच के आगे भी उसको सरका दिया कि अगर आप 50, इधर बचाते हैं 50,000 उदर बचाते हैं तो इतना लाब मिलेगा उसको थोड़ा और धक्का देके तो 10 लाग रुपे तक का आपको लाब है तो मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा काम हुआ है और इसकी मैं अपने आपको गौर्वानवित में सूस करती हूँ प्रदान मंत उनका सबका अरुन जी उससे पहले रहे सबका धन्यवाद कि इतना इतना बेतरीन काम 5 साल तक इस देश में हुआ है कि हर देश रासी को गर्व में सूस होता है चाहे वो एक अनरेगिलर काम करने वाला जैसे अनोगिनाई सेक्टर वाले जो लोग है जो 52 प्रतिशत इस बनाते हैं उनके लिए कोई पेंशन योजना नहीं थी अभी 18 साल की उमर से अगर वो पैसा जोड़ना शुरू करें तो 55 रुपया की जरूरत है और उससे उपर की उमर का अगर 30-20 उपर का है तो मात्र 100 रुपया जोडने से तो उसको 35,000 रुपय की पेंशन की इंकम होगी 60 भर्ष के बाद में और मुद्रा लोन के मादयम से जिसमें 70% महिला आए है तो चारो तरफ एक जो वर्ग था जो अचूता था सरकारी पॉलिसी से, सरकारी विकास से, प्रोग्रेस से, वहाँ पर बकाइदा सरकार ने उन सब की मदद की है और तमाम जगहाओं पर इंडिया, स्टैंडब इंडिया के मादयम से, मैनुफाक्रिंग सेक्टर, इवन जो एक्सपोर्ट से, उनको भी थोड़ी बढ़ातरी मिलिये, मैं बहुत खुश हूँ कि ये हर वर्ग को चुने वाला बजट था, पर मुझे खुशी बात की है कि उन्होंने डिविजिन ठी किया है, उनको भाग करना आता है, ये अपने आप में एक खबर है, और जहां तक विशे है, इसका, एगर इस हिसाब को आप लगाएं, तो 72,5 लाग करोर रुपया सरकार ने खर्चा किया है किसानों के उपर, और साथ में आपको ये भी हिसाब लगाना होगा, कि जो 52,000 करो कि ये पैसा किसानों को नहीं मिला, बलकि इनोंने कॉंग्रेसियों के बीच में ही बाटा है, वो रिपोर्ट भी उठा के पढ़ने, और तीसरा जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, वो ये है कि अभी तो ब्रश्टाचार समाप्त करके हम सीधा किसान के हाथ में दे रहे हैं आप गुजरात का किसान केवल मत देखिए, उत्तर प्रदेश, बिहार, आदी ऐसे राज्यों में ऐसे ऐसे किसान हैं, जिनकी आए जो है ना, वो साला ना, वो बाइस सो रुपया, बाइस सो पचीस सो के बीच में उसकी आए है, वो रेडी भी लगाता है, वो खेती हर दूसरों के, उसके पास मातर आदा एकर की ही जमीन है, और ऐसे बहुत सारे किसान है, अगर उसकी बाइस सो कुछ रुपया या बाइस सो से पचीस सो के बीच में आए है कि खेती मातर से, उसके खाते में, और साला ना, छे हजार उसके हाथ में चला जाए, तो उसका सम्मान में कुछ फर्क पड़ता है या नहीं तो राहूल गांधी जी को तो ये समझना चाहिए कि आपके समय में आपने जब पचास बावन हजार करोड रुपिया दिया वो भी कॉंग्रेसियों के बीच में उसका वित्रण हुआ सिये जी का अबजेक्शन है उसके करप्शन को लेकर उसका हिसा पहले दिजे यहां तो सरकार सीधा किसान के हाथ में कुछ तो दे रही है ताकि उसकी आए इससे बढ़े नहीं है वो हमारी अग्रिम जो हमारी योजनाए है वो तो हमें बतानी ही थी इंटेरिम बजेट का मतलब है कि अभी जितने खर्चे जब सरकार स्लीप मोड में चली जाएगी और इलेक्शन मोड में आ जाएगी तो उस समय के जो सरकारी खर्चे है वो तो आपको खर्चे दे नहीं है यह इस टर्म का आखरी बजेट है उस आखरी बजेट में आप आगे क्या सोच रहे हैं लोगों को क्या प्राबदान दे रहे हैं वो तो बता के जाएंगे या नहीं तो बजेट में उसका प्राबदान करके जाएंगे तो यह cash for vote नहीं है यह लोगों के बनाया गया बजेट है यह उस वाइदे को मुकरर करता है जो वाइदा हम लेकर आज से चार साल पहले आये थे और इसे यश्वान सिना जी से पूछिए कि आपके समय में इंफ्लेशन का क्या रेट था और जीडीपी का क्या रेट था तो जीडीपी आज भारत में 1951-52 के बाद सबसे अधिक है इंफ्लेशन सबसे जादा टाइट है जब हमने इंफ्लेशन को कम किया और जीडीपी को बढ़ाया तो आप समझ सकते कि यह कितना अपने आप में मुश्किल काम था तो जितने हावर्ड रिटर्ण है ना उन सब को आर्थिक निती पढ़ना और सीखना चाहिए एक इस देश के उस व्यक्ति से जिसने कभी चाय बेची है यह क्राकडाउन तो पुराने समय से जारी है और सिमी के कही ना कहीं कुछ ना कुछ नए लिंक सामने आये होंगे जिसके रहते इसको टेरर आउटफिट गोशित भी किया है और पहले भी इस पर कई बार कारवाई हुई है उसी के कारण कई बार सिमी के लोग कुछ और नाम से किसी और ऑगनाईजेशन के माध्यम से देश में कुछ ऐसी चीज़े कर रहे थे जो की आतंक के शेणी में आता है जी दूसरा सवाल यह है कि अर्विन केजरिवाल और शीला दिक्सीत की नजदी क्या बढ़ रही है अब आपको असा रखता है कि बीजेपी को स्ट्राटजी नहीं बदलनी है क्योंकि बीजेपी अपने काम के आधार पर जानी जाती है और जहां आतक शीला जी और अर्विन जी की बात है वो तो स्ट्राटजी के लिए अर्विन केजरिवाल को खड़ा किया है आप स्ट्राटजी अगर ध्यान से देखे तो आप पाएंगे कि कॉंग्रेस पार्टी ने ही क्योंकि इंडिया अगेंस करॉप्शन मुव्मेंट जो है वो इ पार्टी जनता पार्टी को लाब होगा उस मुव्मेंट को हाइजाक करके इन्होंने अपने एक नए व्यक्ति को खड़ा किया जो कि अर्विन केजरिवाल हमेशा से कॉंग्रेस की बातिंग कर रहे थे आप बताए पांच साल में कॉंग्रेस के खिलाफ क्या काम किया किती जनता के मन में जिन्दा है और उन सब परिवारों के मन में जिन्दा है जिनके मन में राम बसते हैं और वो अपने इतिहास को अपने साथ पीडी दर पीडी पीडी दर पीडी हजारों साल से संजोके रखे हैं तो वो तीस तो अपनी जगा है इसलिए लगातार मेरा सुप्रीम कोच से हमेशा यह आगरे रहा कि आप एक इतने पुराने लंबित केस को समप्त कीजिए क्यों लट उसको हैंड़ोवर करने में क्या तकलीफ हैं उसको हैंड़ोवर कर दिया जाना चाहिए तो यह बिल्कुल सही रहे हैं और मुझे नहीं मानूं कि यह जमीन पे स्टेटिस को बरकरार ही क्यों रखा गया आप किसी प्रोपेगंडा के शिकार हो रहे हैं क्योंकि धर्मसंसत की यह गोशना नहीं है आप दर्मसंसत की लिखित में गोशना पढ़िए उनका रेजोल्यूशन पढ़िए उसका यह गोशना नहीं है और यह केवल कॉंग्रेस की तरफ से मीडिया को ब्रमित करने की आपको क्या लग रहा है आप देखी मेरी बात सुनियों एक मेरी मेरा मंतव्य पहले दिन से यह है कि देश में एक व्यवस्था खड़ी है और उस देश की कानूनी व्यवस्था में एक केस सुप्रीम कोट के आगे पेंडिंग है सुप्रीम कोट अपने दायरे को देखते उस पर निने दे मगर जो उसके बाकी जो जमीन है जिस पर कोई जगडा ही नहीं है जो उसके उरिजिनल ओनर्स है उनको दो उसके उपर रोक ही कैसे लगी मेरे हिसाब से तो वो जज्जमेंट ही गलत है जिस पर जगडा नहीं है जिस पर कोई अंडिस्प्यूटिट स्ट्र तो गगई जो है अभी कल के बज़ट के बाद तो मुझे इंतजारी था क्योंकि बज़ट पर तो कर नहीं सकते विकास पर कर नहीं सकते ठगी करेंगे तो ठगी क्या है मां गड़ बंदन नहीं मां ठग बंदन है जी EVM पर ही करेंगे अब, इस बजट के बाद तो खास तोर पर करेंगे, क्योंकि इस बार BJP 300 पार, तब नानी दादी से तो सभी बच्चों की शक्कन में पिए, वो मिस्स बढ़ रहा है, आप भूल गए, बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं देश में, जो की अपना परिवार संभालती हैं, पती का, बच्चे का ध्यान रखती हैं, देखने में भी ठीक हैं, मगर राजनेतिक उनका सीवी क्या है, वो पूछे ना, और सबसे बड़ा उनके सीवी में जो कुछ आता है, वो मिस्स बढ़ र हुआ है, वो हिसाब के बिना आयुष्मान भारत थोड़े आया है, आयुष्मान भारत भी आया है, प्रदान मंत्री आवास योजना भी है, वो सब खेतियर, मज़्दूर, marginalized farmers उन सब के लिए, और वो सब हो रहा है कम, तो, यह सुन से लिगा कहना है कि आपने जो काफी जो अपने समय में यूनिट 64 का माया जाल भुना है, तो उनको यह आपना माया जाल ही दिखाई देगा, लेकिन हां मैं यह जरूर कहना चाहूंगी, कि बजट में अब तक हमने कोई टाक्स की वृद्धी नहीं की, और बावजुद उसके स्वच भारत से लेकर प्रदान मंत्री आवास योजना तक आयुष्मान भारत पर हमने काम करके दिखाया है, क्योंकि इस देश के बाहर जाने वाले पैसे को रोक लगाई है, क्योंकि भारत के अंदर इन्वेस्मेंट आई है, क्योंकि इमानदारी से पारधर्शिता से इस सरकार ने काम किया है, जो कि पूर्व मे सब्सक्राइब करो फैक्ट फंड न्यूस चैनल ने अने यूट्यूब उपर बैल आइकन दबावी समाच आरूने तमाम अपडेट मेड़ो